Hello friends, welcome to Samina classes. Friends, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर सिक्स के fst 1 के mcqs hindi में, और इस चैप्टर का नाम है आपका पुनर्जागरण औद्योगिक क्रांति और उसके बाद। ठीक है, इससे पहले की जो पांच वीडियोस हैं उनमें हमने पांच चैप्टर तक अपने mcqs को डिस्कस कर लिया है ऑलरेडी, और उन सभी वीडियोस का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अवेलेबल मिल जाएगा, आप वहां से उन्हें क्लिक कर कर देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप इंग्लिश वाली वीडियोस भी देख सकते हैं। इंग्लिश के जो fst 1 के Chapterwise mcqs की जो सीरीज़ है वो इस चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, तो आप लोग उन्हें भी वहाँ से क्लिक कर कर देख सकते हैं। उनका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, सामंती अर्थव्यवस्था किस पर निर्भर थी? तो यहाँ पे आपको बताना है सामंती अर्थव्यवस्था उस समय पर किस पर निर्भर थी। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका कृषि उत्पादन और हस्तशिल्प उद्योगों पर। ठीक है, सामंती अर्थव्यवस्था उस समय पर कृषि उत्पादन और हस्तशिल्प उद्योगों पर ही निर्भर थी। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे है आपका ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के पादरी और कुलपति जो एक प्रमुख वैज्ञानिक थे उनका नाम आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड के लिए जो आंसर होगा वो होगा रॉबर्ट क्रोस्टेस्टे। ठीक है, ये उन साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है, उन वैज्ञानिक का नाम है जो पादरी भी थे और कुलपति थे ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री है पुनर्जागरण काल कब से कब तक था? तो यहाँ पे आपको बताना है पुनर्जागरण काल के बारे में। तो पुनर्जागरण काल जो था वो 1440 से 1540 तक था। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका यहाँ पे, मोनालिसा नामक सुंदर चित्र किसकी रचना है? मोनालिसा नामक सुंदर चित्र किसकी रचना है, उनका नाम आपको यहाँ पे बताना है, और उनका नाम है Leonardo da Vinci. Question number five देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव पे यहाँ पे बोला गया है विज्ञान पढ़ाने का पहला संस्थान कहाँ खोला गया था, ये आपको बताना है। तो इस वाले क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो हो जाएगा ग्रेशम कॉलेज इंग्लैंड में पंद्रह सौ नवासी में विज्ञान पढ़ाने का सबसे पहला संस्थान खोला गया था। और फ्रेंड्स, ये जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर फाइव है ये आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन्हें आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा या फिर कहीं पर नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन आपसे fst 1 के एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number six. Question number six है आपका टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया? तो यहाँ पे आपको बताना है टेलीस्कोप का जो आविष्कार किया था वो किसने किया था। ठीक है, तो उनका नाम है गैलीलियो गैलीली। गैलीलियो गैलीली ने टेलीस्कोप का आविष्कार किया। एंड सेवन नंबर पे यहाँ पे है क्वेश्चन, गैलीलियो गैलीली के प्रकाशित पुस्तकों के बारे में आपको यहाँ पे बताना है, उनका नाम बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने दोनों पुस्तकों का नाम एक साथ लिख दिया है।
अगर क्वेश्चन पेपर में इन पुस्तकों का नाम दिया जाए और ये पूछा जाए आपसे ये किसकी प्रकाशित पुस्तक है, तो आप उसमें आंसर लिखेंगे गैलीलियो गैलीली। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पे है आपका ग्रहों की गति के प्रेक्षण किसने किए? ग्रहों की गति के जो प्रेक्षण किए थे वो टाइको ब्राहे ने किए थे। और ग्रहों की गति के जो नियम दिए थे, ठीक है, जो नियमों की खोज की थी वो योहान केपलर ने की थी। क्वेश्चन नंबर टेन पे है आपका सौरमंडल का सूर्य केंद्रित प्रारूप स्थापित किया, वस्तुओं की गति का गणितीय विवरण किसने दिया? वस्तुओं की गति का जो गणितीय विवरण था वो गैलीलियो गैलीली ने दिया था। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा गैलीलियो गैलीली। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे है आपका लघुगणक की सूची का विकास किसने किया? तो इनका इस सूची का जो विकास किया था वो जॉन नेपियर ने किया था। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जॉन नेपियर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका रुधिर संचरण की खोज की। रुधिर संचरण की जो खोज की थी वो किसने की थी? वो की थी आपकी विलियम हार्वे ने। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका विलियम हार्वे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे है आपका सार्वभौम गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका आइजैक न्यूटन। ठीक है, आइजैक न्यूटन ने सार्वभौम गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे है आपका गैस नियमों को किसने बनाया? गैस नियमों को जो बनाया था वो रॉबर्ट बॉयल ने बनाया था। तो इसका जो क्वेश्चन का आंसर होगा वो हो जाएगा आपका रॉबर्ट बॉयल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है पदार्थ के लचीले गुणों के नियमों को खोजा। पदार्थ के लचीले गुणों को किसने खोजा था? वो थे आपके रॉबर्ट हुक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है डी फिलोसफी नेचुरलिस प्रिंसिपिया मैथमेटिका किसकी रचना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका आइजैक न्यूटन। ठीक है, इसके रचयिता कौन है? Isaac Newton. Question number seventeen है टेलीग्राफ का आविष्कार कब हुआ? टेलीग्राफ का जो टेलीग्राफ का जो आविष्कार हुआ था वो अट्ठारह सौ सैंतीस में हुआ था। ठीक है, तो ये सन जो है वो आप अच्छे तरीके से लर्न कर लीजिएगा क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपसे ज़्यादातर FST 1 के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप इन वाले पॉइंट्स को अच्छे तरीके से लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपका 18 नंबर का और यहाँ पर बोला गया है ऑक्सीजन की खोज किसने की? तो ऑक्सीजन की जो खोज की थी वो जोसेफ प्रिस्टले ने की थी। ठीक है, 1733 से 1804 के बीच में। तो फ्रेंड्स ये थे आपके 18 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चैप्टर 6 से और ये आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप लोग इन वाले क्वेश्चंस के स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को पॉज करके आप इन्हें नोट डाउन भी कर सकते हैं। और आप लोगों को इन क्वेश्चंस के अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करनी है अगर आप अपने एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं तो। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इसी तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साइड में एक बेल आइकन होगा उससे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके की वीडियोस के नोटिफिकेशन करेक्ट टाइम पर मिलती रहें। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है या कोई सजेशन है आपका, या फिर आपको इस वीडियो का इन MCQs का PDF चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट कर कर बता सकते हैं।
अगर आप लोगों को इनका पीडीएफ चाहिए तो मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप लोग वहां से उन्हें डाउनलोड कर कर अपने एग्ज़ाम के प्रिपरेशन कर सकते हैं।